दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम आपको जानकारी देंगे miin love rashifal दिसंबर 2020, दिसंबर के प्रेम संबंध कैसे रहेंगे मीन राशि वालों के, आइए जानते हैं। दोस्तों लव राशिफल शुरू करें उससे पहले आपको बता दें कि हमारा राशिफल चंद्र राशि के आधार पर होता है। चंद्र राशि यानी कुंडली वाली राशि, उसी राशि के अनुसार आप इस राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों हम बात करेंगे दिसंबर में सबसे पहले सिंगल जो लोग हैं उनके लिए स्थितियां कैसी रहेंगी। जो लोग सिंगल हैं उन्हें कहीं ना कहीं उनका मनचाहा प्यार या मनचाहा पार्टनर मिलने वाला है, जिसकी तलाश थी वो तलाश पूरी हो सकती है। शुक्र का गोचर होगा और शुक्र का राशि परिवर्तन जो होगा वो 11 दिसंबर से बेहद आपके लिए लाभकारी रहेगा। इस बीच आपको कोई बेहद प्यार करने वाला व्यक्ति मिल सकता है। एक तरह से देखा जाए तो प्रपोजल बहुत ज्यादा मिलेंगे और आपके अंदर प्रेम संबंध 11 दिसंबर के बाद में आपके अंदर प्रेम भाव के विचार, इमोशन ज्यादा जागृत होंगे और आप कहीं ना कहीं लोगों से बातचीत करेंगे। आपको बहुत ज्यादा लुभाने की भी लोग कोशिश करेंगे। ऐसा देखा जाएगा कि आपके मन को प्रसन्न करने का भी आपके पार्टनर बहुत ज्यादा प्रयास करेंगे। ये स्थितियां रहेंगी। साथ ही अगर आपके पार्टनर से मतभेद चल रहे थे, ब्लॉक कर रखा था या किसी भी प्रकार से आपको आपकी लव लाइफ में प्रॉब्लम महसूस हो रही थी, तो वो अब कहीं ना कहीं दूर होंगी। और आपके दाम्पत्य जीवन की स्थितियों के बारे में जानते हैं। दाम्पत्य जीवन अथवा रिलेशनशिप में अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं तो लव लाइफ की स्थितियां, कुछ स्थितियां अच्छी होने वाली हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं कुछ थोड़ी बहुत परेशानी चल रही है और उसके साथ साथ आपसे ज्यादा जो व्यक्ति बहुत ज्यादा बात करता था अब उसने बात करनी बंद कर दी है या कम कर दी है। अब वो व्यक्ति फिर से उतनी ही अच्छे से और उतने ही आपके प्यार के साथ में आपसे बात करेगा। 11 दिसंबर के बाद की स्थितियां बहुत अच्छी हैं। उसके साथ साथ देखा जाए तो कहीं ना कहीं चिड़चिड़ापन, गुस्सा और ईगो ये बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा 24 दिसंबर के बाद। उस पर कंट्रोल रखना आप भी और आपके पार्टनर भी, बोल देना उन्हें भी, आपके पार्टनर को भी। तो ये स्थितियां हैं। अब अगर हम मैरिड लाइफ की बात करते हैं तो दाम्पत्य जीवन में स्थितियां थोड़ी सी गड़बड़ाएंगी और दाम्पत्य जीवन में मतभेद की स्थिति रहेगी। अगर आपका डाइवोर्स इत्यादि कानूनी कोई मसला चल रहा है तो उसमें ज़्यादातर स्थितियां अटकती हुई नजर आएंगी, परेशानियां बढ़ जाएंगी। खासकर आपके अगर आप महिला हैं तो आपके लिए प्रॉब्लम कुछ बढ़ेंगी। शादी विवाह की सोच रही हैं, शादी करना चाहती हैं, शादी के लिए भी स्थितियां ज़्यादा अच्छी नहीं हैं। कहीं ना कहीं शादी को लेकर के चिंताएं बढ़ेंगी, ससुराल पक्ष को लेकर के चिंताएं बढ़ेंगी, ये सब स्थितियां बनेंगी। उसके साथ साथ बातें छिपाना ज़्यादा आना, बातें को ज़्यादा आपको छिपाना पड़ेगा और छिपाना पड़ेगा, क्योंकि स्थितियां ही ऐसी कुछ बन जाएंगी कि नहीं छिपाएंगी तो बात बिगड़ जाएगी। इसीलिए अगर कोई व्यक्ति आपके बारे में ज़्यादा जानना चाहता है, ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में इंटरेस्ट रखता है, तो उसमें आपको सावधान रहना चाहिए। उसे आपको खुल करके अपनी पूरी बात नहीं कहनी चाहिए। आप कहेंगे ये क्यों कह रहे हैं कि खुल करके जो व्यक्ति हमें जानना चाह रहा है उसे हम सच बोल दें तो इसमें बुराई क्या है? बुराई है, वो आपको कहीं ना कहीं पहचानना चाह रहा है, लेकिन वो आपके बीते कल को जान करके आपको कहीं ना कहीं दुख पहुंचा सकता है। आपके साथ में हो सकता है कि वो उतना सीरियस ना हो, ये स्थितियां बनेंगी, परखने की कोशिश करेगा व्यक्ति। तो इसलिए इस चीज से सावधान रहें। और देखा जाए तो अगर पार्टनरशिप में किसी तीसरे की वजह से कोई प्रॉब्लम आ रही थी तो वो प्रॉब्लम 24 दिसंबर के बाद नष्ट हो जाएगी। ये स्थितियां हैं दोस्तों आपके लिए लव लाइफ, मैरिड लाइफ के लिए। अफेयर की स्थितियां जानते हैं, जो लोग लिव इन में रहते हैं उनके लिए स्थितियां कैसी रहेंगी। लिव इन में जो लोग रहते हैं उनके लिए स्थितियां बहुत अच्छी हैं। प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी और अफेयर इत्यादि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में वृद्धि होगी। देखा जाए तो आपके लिए बहुत सारी स्थितियां अच्छी भी हैं, बहुत सारी स्थितियां थोड़ी बहुत खराब हैं और स्थितियां काफ़ी अच्छी हैं। अगर आप उपाय करना चाहते हैं तो उपाय के लिए आपको मैं उपाय दूंगा। आपको 2021 के लव राशिफल भी देने हैं, बहुत सारे उपाय भी देने हैं, क्योंकि ये चैनल है लव टॉपिक के लिए, केवल लव रिलेशनशिप के लिए। तो अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं हुए तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना, जिससे कि आपको 2021 के लव राशिफल के वीडियो सबसे पहले मिल पाए। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पर हमें फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।